आज हम पार्ट तरी के नदर जो हम सिखेंगे आज हम डीव के साथ स्टाइल शीट को सिखेंगे इन लाइन भी यो वे जो हम पसकता है कैसे सिखेंगे इसके लाइब हम ब्रावजर के इंसपेक्ट अलीमेंट को भी इउटलाईज करेंगे कैसे हम एक फासरस्ड डेजाइब कर सकते हैं विडाओ वेस्टिंग अलाट अव टाइम इन अचाइब को अचाउल बार बार रहम किसी कोड को सेव या अनसेफ करने के बज़ाए बढ़े असानी से एक ब्राउजर में ही बैटे बैटे को आपको CSS को डिजाइन करके उसे इट्राइज कर सकते हैं तो हम सबसे पहले शुरू करते हैं इसकिल जो सबसे इंपॉर्टन वेब 2.0 की ड्यूल में तो रही है वो डिप के तो रही है इसस के रिए उसके होती है मैं इसके विप करता हूं 50px हाइट करता हूं 20px फ्लोट राइट यह हाइट आ गया यह सौरी यह बित आ गया यह हाइट आ गया यह फ्लोट के मतलब यह है कि इसे राइट साइड पर मूव करा देए जैसे मैं से सेव करके रिप्रेश्च करता हूं तो यह आटोमेटिकली जो डाइव जिसके अंदर फ्लोट में उसके राइट साइड रूम में उसके साइड फोड़ा बढ़ा टेक्ट करके रिप्रेश्च करते हैं ताकि ठेक आज़े और यही चीज हम तुमाम डाइव में यूज कर सकते हैं और देखें यह आटोमेटिकली एक अलाइनमेट जास्ट हो जाएगी 150 साइज यह 150 आगया यह की आगया सारा राइट पर हो गया इमन के अगर आप इसी को लेफ पर करना चाहें तो हम इसे लेफ पर भी कर सकते हैं स्पेशल प्रेश्च को यह सारा एक ला जाने पी कि डेवाज स्टाइल शीट सीट शीट के साथ यूज हो रहा है इसके लावव चल्राइब में यूज करेंसे पर एक टेक्स्त प्लर है यह हम कर सकते सिंपर कलर के लिए मिन उडरिफान चाहाई है म्याग वनिए से लावज पेढन है इसके अलावा फस्बूड दि वो बाल्ड देख ने जितना ही पॉंट आएगा वो बाल्ड हो चाहेगा और इसके लावा बेक्राउंड देख्राउंड रिफाइन करते हम 0000 प्रियर ब्लैक तो बेक्राउंड आटमेटिक ब्लैक ब्लैक हो जीएगा इसके लावा हम यूज कर सकते हैं text align center हम जैसे refresh करेंगे तो डिफ के अंदर जो भी टेक्स्टर हो अलाइन होके center मर जीएगा इसके लावा इसके यही नहीं हम इसके height भी ब्रहा सकते हैं को और पर सम्टाइम हमें height 40 चाहिए होती है थोड़ा size बड़ा चाहिए होती है तो height बढ़ा सकते हैं फिर इसके लावाब अब यह देखें कि text जो है CSS के अंदर उपर है अब इसे में center में करना है तो इसके लिए हम जूज करते है line height और मैं इसे 20px कर देता हूँ तो उपर से line निचे जो उपर से 20 pixel होगी हम 40 pixel चाहते हैं कि यह automatically center में हो जाएग जो आपके height होगी वह यह आपको define कर देंगे तो automatically वह center कर देगा अब CSS का next benefit यह है for example अब मैंने यह सिर्फ take के लिए बनाया लेकिन मुझे यही चीज इन take के लिए भी चाहिए और take के लिए भी चाहिए तो इसके use करने के लिए हम heading ब जाएंगे यहां मैं style के take use करता हूँ और close करता हूँ और यही सारी जो हमने CSS लिखी है जितनी CSS आपके सामने हैं मैं सारी यह cut करता हूँ इदर paste करता हूँ सबसे परने हम डालेंगे for example div right यह हमारी class का name होगी CSS CSS जो भी हो class होगी ID और class हम दो use करता हूँ यह उसका name होगी अब हमें इसे तोड़ा सा align करता हूँ line में तक्तीव से चाके easy to available और text समझने के लिए हमें style take यहां से remove करता हूँ इसे जिए class use करता हूँ हमारी class का नाम का dive right sorry हम right की जाए हमारी left है इसे left table रहता हूँ और इसको class left रहे save करके refresh करता हूँ तो देखें आटमेटिक लोगी यही चीज़ हम सब के साथ apply का सकता हूँ इसके साथ use करता हूँ इसी class को ना copy करता हूँ और इसको पेस करके refresh करता हूँ आटमेटिक लिए आटमेटिक लिए आप इसे menu भी उज़ करता हूँ इसे table भी यूज़ करता हूँ आपके requirement पर इसको किस तरह use करता हूँ इसके लावब आप जो next benefit उठा सकते हैं हम एक और class बनाते हैं इसे table भी यूज़ करता हूँ इसे right tab देता हूँ और जो मारा for left है हम इसे right करते हैं और automatically जिस tab को या जिस tab को हमने right करना है या मैं easily करता हूँ for example this is right this is for left and change this to right right इसलिए हमारी already एक है जिसे class बने है refresh करना है जो right है right में जो left है इसे left पाएने है तो हम क्या करेंगे अगर हम step को remove करते हैं तो यह सब कुछ इसकी style background सब को remove हो जिए हमारी refresh करता है और यह stand alone हो जाए इसके बाद हम ए code div बनाते है उसका नाम रखते है center हम इसे center करने के लिए हम इस drive to select करते है for example मैं इसे save करता हूं इसकी class बनाता हूं पहले हम class को लगाए और इसे हम refresh करता है अगर हम देखें हमारी जो class है div center है यह वाली अगर हम इसे inspect करते है तो आप देखते है कि यह float right है मैं से remote करता हूं margin right auto margin left auto I think मेरे यह spelling का problem होगा yes हमने music to do लगा है जब क्या हमें चाहिए था column human के display block के जूप नहीं है यह फिर भी काम करेंगा हमारा flow try icon close करेंगे अब इस अब इस जो पैनल कर देख रहे है inspect element का बैसलिए इसका फाइदा यह होता है कि आप यहां से एक on this part बैठे बैठे आप एक HTML tag यह dev dev design कर सकते हैं यह CSS code कर सकते हैं और उसको काफी करके अपने CSS में डालने इससे real time के अंदर editing है ना कि आप बार बार फाइल को save close करें आपके जो भी problem होगी CSS के अप डेट करके दे सकते है जिसता है यहां मैंने अप चेंजिंग करी है तो dev मेरी आटोमेटिकली इसके हसाब साफ़ा अड़स होगी है तो यह तो है आपके बहुत एजी और साफ़ासा तरीका कर गया आपके साफ़ास अपनी HTML के साथ यूडलाइज कर सकते है जैसे कि हम ने सेख़ा है कि हम कैसे अपना CSS को यूडलाइज कर सकते हैं HTML के साथ एक ही CSS कोड लगा के multiple tape में यूज़ कर सकते है और multiple अपलस CSS की klas कुना है करें हम अपने tape के साथ class से टेज कर सकते हैं और next part ने इंशाला part 4 के इंदर हम सेखेंगे हम कैसे अपनी PHP को हस्ता हस्ता यूटलाइज करेंगे फिलाल हम basic सेखेंगे next time ने इंशाला हम proper HTML code के साथ स्क्रीज इंदर के लिए अदापिज कि नमें तो